hello friends, आज फिर हम हाजिर एक नए वीडियो के साथ। आज लेकर आए हैं kitchen की tips and tricks. वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फेसबुक पर देख रहे हो तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा और लाइक किए बिना तो बिल्कुल नहीं जाएगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। बहुत ही अनोखी अनोखी tricks and tips की जानकारी आपको मिलने वाली है। तो चलिए आते हैं हम हमारी पहली टिप्स के ऊपर। दोस्तों, जब कभी हम हमारे बर्तन इस तरीके से फंस जाते हैं, मैंने यहाँ पर दो ग्लास लिए हैं, ये दोनों ग्लास फंस गए हैं और ये निकल नहीं रहे। आपको क्या करना है दोस्तों, ये दोनों ग्लास के पीछे जो किनारे दिख रहे हैं ना, इस पर तेल लगा देना है। मुझसे इस वीडियो का एक क्लिप मिस हो गया है कहीं, तो आप इसमें तेल लगाएंगे तो इजीली निकल जाएंगे। बहुत सारे लोग इस टिप को जानते होंगे कि तेल लगाकर फंसे हुए बर्तन को हम निकाल सकते हैं। आप जानते ही होंगे इस टिप्स को। आगे आते हैं हमारे टिप्स के ऊपर। दोस्तों, जब हम आलू बॉईल करते हैं तो हम इतनी ज़्यादा मात्रा में पानी डाल देते हैं कि हमारे आलू पानी बहुत ज़्यादा पी लेते हैं और हमें पराठे बनाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो हमारे आलू का छिलका बहुत अच्छे से निकल जाए, इसलिए आपको आधा चम्मच के करीब नमक डालना है और पानी आपको यहाँ पर बहुत कम लेना है। बहुत कम पानी में आलू आसानी से बॉईल हो जाते हैं। और नमक डालने का पर्पज़ यहाँ पर यह है कि नमक डालने से छिलका बहुत ही इजीली निकल जाता है। देखिए मेरे आलू पक गए हैं बिल्कुल कम पानी में भी। तो आपको भी अब आलू ऐसे ही पकाना है। और देखिए छिलका बिल्कुल ना आलू ने पानी पिया है और छिलका बिल्कुल इजीली रिमूव हो जा रहा है। तो अब आलू इस तरीके से आप उबालिएगा। आपको ये टिप्स कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आप देश के किस कोने से मेरा वीडियो देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा। आते हैं हमारी अगली टिप्स के ऊपर। जब हम पालक काटते हैं तो इस प्रकार की डंठल बचती है और उस डंठल को हम फेंक देते हैं। फेंकते ही हैं क्योंकि हम कचरा समझकर फेंक देते हैं, पर क्या आपको पता है ये आपकी टीथ वाइटनिंग में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। ये एक दातुन का काम करता है। आप इस डंठल को लेकर अपने दांतों पर मसलेंगे तो आपके दांतों की सारी गंदगी रिमूव हो जाएगी, आपके दांतों में प्रेजेंट सारे बैक्टीरिया रिमूव हो जाएंगे और आपके दांत बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएंगे। आते हैं हमारी अगली टिप्स के ऊपर। आप मेरी फिंगर देख रहे होंगे, मैं अपनी उंगली बता रही हूँ। आज kitchen में काम करते करते मेरी उंगली जल गई। आपको इतना इजीली दिख नहीं रहा होगा क्योंकि मैंने तत्काल उस पर कोलगेट अप्लाई किया और साथ ही साथ वीडियो भी शूट कर लिया। मैं बाद में इसकी पिक्चर आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो जैसे ही अगर आपको गैस पर काम करते करते हाथ पैर या कहीं पर भी चटका लग जाए, हाथ पैरों के ऊपर चाय गिर जाए, गर्म पानी गिर जाए, ऐसी कोई भी परिस्थिति हो और आप चाहते हो कि छाला ना आए और तत्काल आपको ठंडाहट चाहिए हो, तो आपको क्या करना है, कोलगेट लगाना है। और बहुत सारे लोग आप सभी जानते ही हैं कि कोलगेट का यूज़ करते हैं। जिस प्रकार से मैंने अपनी फिंगर पर कोलगेट लगाया है, इससे क्या होगा, छाला भी नहीं आएगा और तत्काल मुझे उसी वक्त ठंडान मिल जाएगी, जलन बंद हो जाएगी, दर्द बंद हो जाएगा। आपको मेरी टिप्स कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आते हैं हमारी अगली टिप्स के ऊपर। दोस्तों, पालक की सब्ज़ी तो आप भी बनाते ही हैं, काटते ही हैं। तो देखिए, जब हम पालक काटते हैं ना तो बहुत सारे लोग कैसे काटते हैं, अल एक एक पत्ता तोड़ेंगे फिर काटते हैं। मैंने यहाँ क्या किया, ये बंधा हुआ था, बंधे हुए सही सारी डंठल रिमूव कर दी और रिमूव करने के बाद इस प्रकार से पालक को मैंने कट किया, जिससे आपका बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला था। बिल्कुल एक मिनट में आपकी जो पालक है वो कटकर रेडी हो गई। जो भी आपकी इस प्रकार से बेल वाली सब्जियाँ हों उसे आप इसी तरीके से काटें, चाहे वो मेथी हो, पालक हो, धनिया हो हरी। देखिए मैंने कितनी इजीली से काट दिया है। इस प्रकार से आपको पालक काटना है तो आपकी पालक जो है वो मिनटों में कट जाएगी। आपको अलग-अलग पत्ते तोड़कर पालक तो काटने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको मेरी ये tips and tricks कैसी लगी, अभी आगे और टिप्स आने वाली है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप चाहे और बारीक पालक काटना तो उसे हल्का हल्का हाथों से उठाकर और बारीक आप कर सकते हैं। मैंने पालक इस प्रकार काटी है, आप पालक किस प्रकार काटते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। अगर आपको कोई नई tips and tricks आती है kitchen से रिलेटेड या घरेलू काम से रिलेटेड तो आप मुझे बताइएगा, मैं वो tips and tricks मेरे वीडियो में लाऊंगी और आपका नाम मेंशन करूंगी। अब बात आती है दूध की। दोस्तों, दूध हो या सब्जी हो, जब हम बनाते हैं या फिर दूध सब्जी कुछ भी हम बनाते हैं उसमें चम्मच डालते हैं, अगर वो चम्मच छोटा हो तो वो दूध के अंदर सब्जी के अंदर डूब जाता है। ये प्रॉब्लम हमें सबसे ज़्यादा फेस करनी पड़ती है। अगर हमने जो स्पून है वो छोटा लिया हो और जो हमारी कढ़ाई हो, तपेली हो, ज़्यादा बड़ी हो तो वो डूब जाती है। तो मैंने यहाँ पर डबल टेप का सहारा लिया है। आपको क्या करना है, डबल टेप चिपका देनी है। डबल टेप चिप चिपका कर आप स्पून को इस तरीके से कढ़ाई के अंदर, तपेली के अंदर रख सकते हैं, जिससे आपका जो स्पून है वो डूबेगा बिल्कुल नहीं, आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। तो आपको ये टिप्स कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। आते हैं अगली टिप्स के ऊपर। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं ये क्या कर रही हूँ, धागों की गट्टियों को तवे के ऊपर डाल रही हूँ। जी हाँ दोस्तों, जब भी हमारे मशीन के अंदर धागा बार बार टूटता है, इसका मतलब यही है कि धागे में नमी आ गई है। वो नमी किस, कोई भी कारण हो सकता है नमी आने का। कभी कभी तो हमारे गीले हाथ लगने की वजह से भी जो धागे की गट्टियाँ होती है उसमें नमी आ जाती है और इसीलिए जो हमारा धागा है वो बार बार टूटता है। आपको जब खाना बनाने के बाद या फिर अलग से भी आप चाहे तो तवे के ऊपर इसे अच्छे से सेक लीजिए ताकि इसमें जो भी नमी उपस्थित है वो रिमूव हो जाए दोस्तों। और आप इसके बाद जब आप धागा चलाएंगे ना तो यकीन मानिए आपका धागा टूटेगा नहीं, बहुत मजबूत रहेगा। तो आपको मेरी ये वीडियो कैसे लगी बताइएगा कमेंट करके, और नई टिप्स मेरे साथ शेयर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.